नमस्कार साथियों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel historical of Rajasthan xyz में स्वागत है। आज की जो अपनी वीडियो होने वाली दोस्तों राजस्थान जीके से संबंधित होने वाली है। राजस्थान जीके में अपन दोस्तों प्रश्नोत्तरी के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं, यानी कि एमसीक्यू टाइप क्वेश्चनों के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं, वो भी दोस्तों नवीनतम अपडेट 2024 के साथ में, ठीक है। और जो भी क्वेश्चनों के बारे में डिस्कशन किया जा रहा है दोस्तों जिला दर्शन के अनुसार डिस्कशन किया जा रहा है। और जिला दर्शन में अपने सबसे पहले जयपुर संभाग के सात जिलों के बारे में चर्चा की थी, उसके बाद में जोधपुर संभाग के छः जिलों के बारे में चर्चा की थी, और अभी दोस्तों अपना बीकानेर संभाग चल रहा है, ठीक है। बीकानेर संभाग में टोटल जिलों की संख्या चार, चारों में से दोस्तों अपन बीकानेर जिले के बारे में चर्चा कर चुके हैं और श्री गंगानगर जिले के बारे में चर्चा कर चुके हैं, ठीक है। और आज की वीडियो दोस्तों अपने हनुमानगढ़ से संबंधित होने वाली है। और हनुमानगढ़ की जो वीडियो दोस्तों इसमें लगभग चालीस पैंतालीस क्वेश्चन, जिसमें से आज के वीडियो में दोस्तों आधे क्वेश्चनों के बारे में डिस्कशन करेंगे और एक वीडियो दोस्तों कल आ जाएगी, ठीक है। टोटल वीडियो नंबर की बात करें दोस्तों अड़तीसवें नंबर की वीडियो है। और आप राजस्थान से रिलेटेड किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे CET हो, चाहे रीट मेंस हो, चाहे पशु परिसर हो, कोई भी एग्जाम हो दोस्तों राजस्थान से रिलेटेड, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगी, शानदार रहेगी। दस पंद्रह मिनट की वीडियो है, छोटी सी वीडियो है, आपका ज़्यादा टाइम भी वेस्टेज मैं नहीं करता हूँ, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं दोस्तों आज का सबसे पहला क्वेश्चन कौन सा होने वाला है। तो इस क्वेश्चन के बारे में थोड़ा सा आगे डिटेल से डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों आज का सबसे पहला क्वेश्चन अपने सामने है, हनुमानगढ़ जिला राजस्थान के किस संभाग के अंतर्गत आता है? तो हनुमानगढ़ जिले की बात करें दोस्तों राजस्थान के कौन से संभाग के अंतर्गत आता है, तो अपने राजस्थान में टोटल संभागों की संख्या कितनी है, दस है, ठीक है। तो उनमें से अपन दो संभागों के बारे में ऑलरेडी डिस्कशन कर चुके हैं और तीसरा संभाग चल रहा है अपना बीकानेर संभाग, ठीक है। तो बीकानेर संभाग में टोटल जिलों की संख्या कितनी है, चार है, ठीक है। और इसको थोड़ा सा आगे अपन डिस्कशन करेंगे मैप में, तो यहाँ पे दोस्तों बीकानेर संभाग में आ जाएगा हनुमानगढ़ जिला। आगे देखिए, हनुमानगढ़ जिले की सीमा राजस्थान के कितने जिलों के साथ में लगती है? तो हनुमानगढ़ जिले की बात करें दोस्तों राजस्थान के कितने जिलों के साथ में सीमा बनाता है, ये तीन जिलों के साथ में सीमा बनाता है। और वो तीन जिले कौन कौन से हैं, तो यहाँ पे अपन दोस्तों हनुमानगढ़ जिले को देख सकते हैं। ये हनुमानगढ़ जिला अपना जो कि दोस्तों अंग्रेजी के एल आकार का मतलब कि आकृति बनाता है, ठीक है। या तो अपन इसको दोस्तों सोफे की आकृति कह सकते हैं, या दोस्तों अंग्रेजी की एल अक्षर की दोस्तों आकृति कह सकते हैं, ठीक है। जो कि दोस्तों श्री गंगानगर के साथ में सीमा बनाता है, बीकानेर के साथ में सीमा बनाता है और दोस्तों इधर नीचे चूरू के साथ में सीमा बनाता है। तो टोटल कितने जिलों के साथ में सीमा बनाता है, तीन जिलों के साथ में सीमा बनाता है और दो राज्यों के साथ में सीमा बनाता है, ठीक है। दो राज्य कौन कौन से दोस्तों, एक तो इधर तो पंजाब हो गया और ये दोस्तों इधर हरियाणा, ठीक है। हरियाणा और पंजाब के साथ में सीमा बनाने वाला जिला हनुमानगढ़ है। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सा कथन हनुमानगढ़ से के संबंध में असत्य है दोस्तों? तो हनुमानगढ़ जिले के बारे में कौन सा कथन असत्य है? तो असत्य कथन ढूंढना दोस्तों, हनुमानगढ़ जिले की सीमा पंजाब और हरियाणा के साथ में लगती है, तो इसके बारे में आपको ऑलरेडी बता चुका दोस्तों। पंजाब जो पंजाब और हरियाणा के साथ में जो सीमा बनाने वाला जिला वो कौन सा है, हनुमानगढ़ है, ठीक है। हनुमानगढ़ जिला दोस्तों प्राचीन योद्धेय प्रदेश का हिस्सा था। तो योद्धेय प्रदेश में कौन कौन सा क्षेत्र आता है दोस्तों, श्री गंगानगर और हनुमानगढ़ क्षेत्र दोस्तों योद्धेय प्रदेश में आता है, ठीक है। तो योद्धेय प्रदेश का हिस्सा था ये भी।
हनुमानगढ़ जिले का आकार दोस्तों अंग्रेजी के एल अक्षर के आकार के समान या सोफे के समान है, तो ये बात भी अपन सही है दोस्तों। ऊपर अपन मैप के माध्यम से देख सकते, देख चुके हैं कि जो हनुमानगढ़ जिला दोस्तों इसका आकार किस प्रकार का, या तो अंग्रेजी के एल आकार का या फिर सोफे के समान है, ठीक है। और हनुमानगढ़ जिले का शुभंकर दोस्तों कृष्ण मृग है, तो ये ऑप्शन अपना गलत है। हनुमानगढ़ जिले का जो शुभंकर है वो क्या हो जाएगा, छोटा किल किला है, ठीक है। छोटा किल किला दोस्तों हनुमानगढ़ जिले का शुभंकर है, न कि दोस्तों कृष्ण मृग है। कृष्ण मृग कहाँ का दोस्तों, ये दोस्तों अपने चूरू का मतलब कि एक जिला शुभंकर है, ठीक है, चूरू का है। नेक्स्ट देखिए, कालीबंगा सभ्यता की खोज किसने की थी? तो कालीबंगा सभ्यता की खोज के बारे में बात करें दोस्तों, इसकी खोज किसने की थी? अमलानंद घोष के द्वारा, ठीक है। अमलानंद घोष के द्वारा दोस्तों कालीबंगा सभ्यता की खोज की गई थी, ठीक है। कब की थी दोस्तों? खोज की थी उन्नीस सौ बावन के अंतर्गत, 1952 के अंतर्गत दोस्तों अमलानंद घोष के द्वारा कालीबंगा सभ्यता की खोज की थी। और ये जो सभ्यता लगभग 6000 वर्ष पुरानी मानी जाती है, ठीक है, 6000 वर्ष पुरानी मानी जाती है। नेक्स्ट देखिए, कालीबंगा सभ्यता के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो यहाँ पे दोस्तों कौन सा कथन असत्य है? तो कालीबंगा सभ्यता का जो उत्खनन कार्य किया था उन्नीस सौ इकसठ बासठ के अंतर्गत 1961 से 1962 के बीच में कालीबंगा सभ्यता का उत्खनन कार्य किया गया था। और उत्खनन कार्य किया वो किसके द्वारा किया गया था? बी बी लाल और बी के थापर के निर्देशन में दोस्तों ये उत्खनन कार्य किया गया था। और इसकी खोज किसके द्वारा की गई थी? तो खोज की थी दोस्तों अमलानंद घोष ने उन्नीस सौ बावन में 1952 के अंतर्गत। और उत्खनन कार्य किया था 1961 से 1962 के बीच में दोस्तों उत्खनन कार्य किया गया बी बी लाल और बी के थापर के निर्देशन में। नेक्स्ट है, कालीबंगा सभ्यता का उत्खनन पांच स्तरों में हुआ था, तो ये बात भी सही दोस्तों, उत्खनन कार्य दोस्तों पांच स्तरों में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, कालीबंगा सभ्यता के उत्खनन से प्राप्त मिट्टी के बर्तनों का रंग लाल तथा जिन पर काली व सफ़ेद रंग की रेखाएं खींची हुई थी, तो ये बात भी सही दोस्तों। जो कालीबंगा सभ्यता वहाँ से जो बर्तन प्राप्त हुए, बर्तन दोस्तों किस प्रकार के मतलब की मिट्टी से थे? तो ये दोस्तों लाल रंग की मिट्टी से थे जिसमें काली और सफ़ेद रंग की रेखाएं खींची हुई थी, ठीक है। और कालीबंगा सभ्यता में दोस्तों मंदिर के अवशेष प्राप्त हुए, तो ये ऑप्शन अपना दोस्तों गलत है। कालीबंगा सभ्यता में दोस्तों कहीं पर भी दोस्तों मंदिर का मतलब कि उल्लेख नहीं है, ठीक है। मंदिर जो मतलब कि प्राचीन मंदिर है उनके बारे में कोई भी अवशेष वगैरह वहाँ से प्राप्त नहीं हुए, ठीक है। और इसके अलावा दोस्तों कालीबंगा सभ्यता में मतलब कि कच्ची ईंटें और एक मतलब कि गरीब बस्ती के रूप में यहाँ पे मतलब कि कच्ची ईंटें वगैरह प्राप्त हुई, जिसको दोस्तों जिसके कारण दोस्तों ये जो कालीबंगा सभ्यता इसको दीनहीन की बस्ती या गरीबों की बस्ती के नाम से भी जाना जाता है कालीबंगा सभ्यता को, ठीक है। और कालीबंगा में दोस्तों सामूहिक तंदूर के अवशेष भी प्राप्त हुए। तंदूर जानते हो दोस्तों, रोटी वोटी बनाने का जो तंदूर होता है, यहाँ पे मतलब कि तंदूर के अवशेष भी प्राप्त हुए, ठीक है। और जो कालीबंगा है इसके दक्षिणी पूर्वी जो दिशा है उसमें जुते हुए खेतों के अवशेष भी प्राप्त हुए। और यहाँ पे मतलब कि एक ही फसल के साथ में एक ही मतलब कि सीजन में दो फसलों को एक, एक ही खेत में बोने का मतलब कि प्रमाण भी यहाँ पे मिला है। नेक्स्ट देखिए, कालीबंगा सभ्यता के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? यहाँ पे सत्य कथन ढूंढना है, तो इसकी बात करें तो यहाँ पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? कालीबंगा सभ्यता में एक ही खेत एक ही खेत एक साथ दो फसलें उगाने के साक्ष्य प्राप्त हुए दोस्तों। और कालीबंगा से कलश समाधान के साक्ष्य भी मिले हैं दोस्तों। तो कालीबंगा में मतलब कि जो कलश और सावधान यानी कि जो मतलब कि ये क्या बोलते हैं उसको, कब्रिस्तान, ठीक है, कब्रिस्तान भी यहाँ पे मतलब कि अवशेष प्राप्त हुए। और कब्रिस्तान किस प्रकार का था दोस्तों, अंडाकार यहाँ पे आ, मतलब कि कब्रिस्तान था, ठीक है, अंडाकार। तीसरा ऑप्शन देखिए, कालीबंगा सभ्यता में दोस्तों बेलनाकार मोहरों के अवशेष भी प्राप्त हुए, ठीक है। मोहर मतलब कि जो सील ठप्पा होता है वो किस प्रकार के थे, बेलनाकार थे, ठीक है। और उपयुक्त सभी कथन सत्य थे, यहाँ पे दोस्तों सभी कथन सत्य है। नेक्स्ट देखिए, कालीबंगा व पीलीबंगा सभ्यता Rajasthan के किस जिले में स्थित है? तो कालीबंगा और पीलीबंगा की बात करें दोस्तों, ये दोनों के दोनों कहाँ पे हैं, हनुमानगढ़ के अंतर्गत है, ठीक है। हनुमानगढ़ के अंतर्गत दोस्तों कालीबंगा और पीलीबंगा सभ्यता स्थित है। नेक्स्ट देखिए, Rajasthan का वह दुर्ग कौन सा है जहां हिंदू के साथ मुस्लिम महिलाओं ने भी जौहर किया था? तो यहाँ पे दोस्तों Rajasthan का एकमात्र दुर्ग है जहाँ पे दोस्तों हिंदू महिलाओं के साथ में महिल जो मुस्लिम महिलाएं थी उन्होंने भी जौहर किया था। तो ये दोस्तों दुर्ग है भटनेर का दुर्ग, ठीक है, भटनेर को दुर्ग जिसको हनुमानगढ़ का दुर्ग भी कहा जाता है। तो ये दोस्तों कौन सा दुर्ग जहाँ पे हिंदू महिलाओं के साथ में मुस्लिम महिलाओं ने भी जौहर किया था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अगर दोस्तों वीडियो पसंद आ रही तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, केवल हम आपसे लाइक मांगते हैं, छोटा सा लाइक मांगते हैं। अगर लाइक नहीं कर सकते तो फिर आपकी मर्जी है। निम्नलिखित में से किस इतिहासवेत्ता ने कालीबंगा को सिंधु घाटी साम्राज्य की तीसरी राजधानी बताया? तो यहाँ पे दोस्तों कालीबंगा को सिंधु घाटी जो सभ्यता है इसकी तीसरी राजधानी बताने वाला कौन सा इतिहासवेत्ता है, ठीक है। तो यह है दोस्तों दशरथ शर्मा, ठीक है। दशरथ शर्मा ने कालीबंगा सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता की तीसरी राजधानी बताया, ठीक है। पहली राजधानी कौन सी? तो यहाँ पे दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता की जो पहली राजधानी मानी जाती है वो कौन सी है? हड़प्पा। और दूसरी राजधानी कौन सी है? मोहनजोदड़ो। और तीसरी राजधानी किसको बताया दोस्तों? कालीबंगा सभ्यता को तीसरी राजधानी बताया सिंधु घाटी सभ्यता की। और बताने वाला कौन था? दशरथ शर्मा। नेक्स्ट देखिए, कालीबंगा सभ्यता किस नदी के किनारे विकसित हुई है? तो यहाँ पे दोस्तों अभी वर्तमान में अपन बात करें दोस्तों, कालीबंगा सभ्यता कौन सी नदी के किनारे स्थित है? घग्गर नदी के किनारे स्थित है, ठीक है, घग्गर नदी के किनारे स्थित है। और पुराने समय की बात करें दोस्तों वो नदी कौन सी थी? दृषद्वती और सरस्वती के नाम से मतलब कि जानी जाती है, ठीक है। दृषद्वती और Rajasthan सरस्वती नदी के नाम से जानी जाती है, जो कि वर्तमान में घग्गर नदी के नाम से है दोस्तों, ठीक है, जो कि कालीबंगा सभ्यता कहाँ पे? हनुमानगढ़ में। नेक्स्ट देखिए, लोक देवता गोगा जी के बारे में कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ पे दोस्तों सत्य कथन ढूंढना गोगा जी के बारे में, क्योंकि दोस्तों गोगा जी की बात करें तो हिंदू तो दोस्तों इसको नागराज के रूप में पूजे पूजते और मुस्लिम किस नाम से? गोगा पीर के नाम से पूजते, ठीक है। हिंदू नागराज के रूप में, मुस्लिम गोगा पीर के रूप में। गोगा जी का मंदिर मकबरा शैली में बना हुआ है, तो गोगा जी का मंदिर दोस्तों किस रूप में बना हुआ? मकबरा शैली में बना हुआ है। और मंदिर में दोस्तों बिस्मिल्लाह खा लिखा हुआ है, ठीक है। मंदिर में क्या लिखा हुआ दोस्तों? बिस्मिल्लाह खा।
और इसके अलावा दोस्तों गोगा जी की पूजा भाला लिए अश्वारोही तथा सर्प के प्रतीक के रूप में दोस्तों इसकी पूजा होती है, ठीक है। भाला लिए हुए और घोड़े पे सवार है और इसके ऊपर दोस्तों सर्प है, ठीक है, यानी कि सांप है, इसके प्रतीक के रूप में दोस्तों इसकी पूजा होती है, ठीक है। तो यहाँ पे उपयुक्त सभी कथन अपने सत्य है, ठीक है, उपयुक्त सभी कथन सत्य है। नेक्स्ट देखिए, गोगा मेड़ी में भाद्रपद कृष्ण नवमी के दिन गोगा जी की स्मृति में दोस्तों विशाल मेला लगता है, गोगा मेड़ी स्थित है। तो गोगा मेड़ी कहाँ पे स्थित है? जहाँ पे दोस्तों भादवा की जो कृष्ण पक्ष की जो नवमी है दोस्तों उस दिन मतलब कि एक विशाल मेला लगता है गोगा मेड़ी के अंतर्गत। तो ये गोगा मेड़ी कहाँ पे स्थित है? ये दोस्तों हनुमानगढ़ में स्थित है, ठीक है, हनुमानगढ़ में स्थित है। और शीर्ष मेड़ी की बात करें तो शीर्ष मेड़ी कहाँ पे दोस्तों? ददरेवा चूरू के अंतर्गत शीर्ष मेड़ी है। और, और दूर मेड़ी कहाँ पे दोस्तों? हनुमानगढ़ में, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, Rajasthan का वह एकमात्र मंदिर जहां हिंदू पुजारी एक मुस्लिम पुजारी द्वारा पूजा होती तथा मंदिर के मुख्य द्वार पर बिस्मिल्लाह शब्द उत्कीर्ण है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों एकमात्र ऐसा मंदिर है जहाँ पे हिंदू पुजारी और मुस्लिम पुजारी दोनों पूजा करते हैं और मंदिर के मुख्य द्वार पे क्या लिखा हुआ? बिस्मिल्लाह शब्द उत्कीर्ण किया गया है। तो यह है दोस्तों गोगा मेड़ी, ठीक है, गोगा मेड़ी जो कि कहाँ पे? हनुमानगढ़ में। नेक्स्ट देखिए, भटनेर दुर्ग के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो भटनेर जो दुर्ग है इसके बारे में कौन सा कथन असत्य है? तो भटनेर दुर्ग का निर्माण तीसरी शताब्दी में राजा भूपत भाटी के द्वारा करवाया था। तो ये बात अपनी सही दोस्तों, राजा भूपत भाटी के द्वारा तीसरी शताब्दी थी, तीसरी शताब्दी में दोस्तों दो सौ पचानवे ईस्वी में, ठीक है, दो सौ पचानवे ईस्वी में भूपत भाटी के द्वारा इसका निर्माण करवाया था। और इसका जो वास्तुकार था दोस्तों, वास्तुकार का क्या नाम है? केकैया। केकैया यहाँ पे दोस्तों वास्तुकार था भटनेर दुर्ग का। और इस दुर्ग में दोस्तों दानवनीय श्रेणी को रखा गया। तो दोस्तों दानवनीय श्रेणी में मतलब कि जो अपने चारों ओर रेगिस्तान का जो क्षेत्र होता है दानवनीय श्रेणी में आता है। और इस दुर्ग का जो शिल्पी है दोस्तों देपाक है। तो देपाक ऑप्शन अपना गलत है, देपाक की जगह पे क्या आएगा यहाँ पे मैं आपको बता चुका हूँ केकैया, ठीक है, केकैया दोस्तों इसका वास्तुकार था। इस दुर्ग को उत्तरी पस उत्तरी सीमा का प्रहरी दुर्ग या भट किवाड़ के नाम से भी जाना जाता है। तो ये ऑप्शन भी अपना सही दोस्तों। इस दुर्ग को दोस्तों उत्तरी सीमा का प्रहरी या दोस्तों उत्तरी भट किवाड़ के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, उत्तरी भट किवाड़। नेक्स्ट देखिए, Rajasthan का वह दुर्ग कौन सा है जिसने सर्वाधिक विदेशी आक्रमणों को झेला है? तो Rajasthan का ऐसा कौन सा दुर्ग है जिसने दोस्तों विदेशी आक्रमणों को सर्वाधिक झेलने वाला दुर्ग है? तो यह दोस्तों भटनेर का दुर्ग है। और स्थानीय जो सर्वाधिक जो आक्रमण हुए थे दोस्तों, स्थानीय सर्वाधिक आक्रमण कहाँ पे होते दोस्तों? अजमेर के अंतर्गत दोस्तों सर्वाधिक मतलब कि स्थानीय आक्रमण हुए थे। और विदेशी आक्रमण सर्वाधिक कहाँ पे होते दोस्तों? भटनेर के अंतर्गत, ठीक है, जिसको भट किवाड़ के उत्तरी भट किवाड़ या उत्तरी प्रहरी सीमा को मतलब उत्तरी सीमा का प्रहरी द्वार भी कहा जाता है, ठीक है, जहाँ पे हिंदू और मुस्लिम महिलाओं ने जौहर किया था।
और इसका जो निर्माण करवाया था दोस्तों भूपत भाटी ने दो सौ पचानवे ईस्वी में, यानी कि तीसरी शताब्दी में दोस्तों इसका निर्माण करवाया था। और इसका वास्तुकार कौन था? कैकैया, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, Rajasthan का वह देवता जिसे मोहम्मद गजनवी से युद्ध किया था, तो यहाँ पे दोस्तों मोहम्मद गजनवी के साथ में युद्ध करने वाला लोक देवता कौन सा है? तो लोक देवता हो जाएगा दोस्तों गोगा जी, ठीक है। गोगा जी ने दोस्तों मोहम्मद गजनवी के साथ में युद्ध किया था। तो लोक देवता है कौन कौन से? तो दोस्तों यहाँ पे गोगा जी है, मेहा जी है और रामदेव जी है और पाबू जी है और हड़बू जी, ठीक है। टोटल पांच लोक देवता है, पंच लोक देवता, ठीक है। इसमें तेजा जी नहीं आता है। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सा देवता पंच पीरों में शामिल नहीं है? तो वही क्वेश्चन पूछ लिया दोस्तों, मैं आपको बता चुका हूँ कौन सा पंच पीरों में शामिल नहीं होता है। तो ये दोस्तों रामदेव जी है, गोगा जी है, हड़बू जी है, मेहा जी है, मांगलिया जी है। ये दोस्तों पांच लोक देवता जो कि इसमें शामिल होते हैं, लेकिन तेजा जी का दोस्तों इसमें नाम नहीं आता है। नेक्स्ट देखिए, श्रीगंगानगर जिले से अलग होकर हनुमानगढ़ जिला कब बना था? पहले दोस्तों हनुमानगढ़ जिला श्रीगंगानगर के साथ में जुड़ा हुआ था, लेकिन दोस्तों ये श्रीगंगानगर से अलग कब हुआ था? तो ये अलग हुआ था 12 जुलाई 1994 के दिन, ठीक है। 12 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे के दिन दोस्तों हनुमानगढ़ जिला श्रीगंगानगर से अलग हुआ था। और गंगन घग्गर नदी हनुमानगढ़ जिले में किस झील का निर्माण करती है? तो घग्गर नदी की बात करें दोस्तों हनुमानगढ़ जिले में कौन सी झील का निर्माण करती है? तो दोस्तों ये तलवाड़ा झील का निर्माण करती है, ठीक है। तलवाड़ा जो झील है दोस्तों ये कहाँ पे है? हनुमानगढ़ की एक टिब्बी तहसील है, ठीक है। टिब्बी तहसील में दोस्तों ये अपने Rajasthan में प्रवेश करती है और एक तलवाड़ा झील का निर्माण करती है, ठीक है। और घग्गर नदी दोस्तों Rajasthan की एकमात्र नदी है जो उत्तरी दिशा से प्रवेश करने वाली नदी है, ठीक है। और Rajasthan की सबसे नीची झील दोस्तों तिलवाड़ा झील ही है, ठीक है, तलवाड़ा झील। Rajasthan की सबसे नीची जो झील है दोस्तों कौन सी झील है? तलवाड़ा झील है। और Rajasthan की एकमात्र जो नदी है दोस्तों उत्तरी दिशा से प्रवेश करने वाली वो घग्गर नदी है, ठीक है। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। और हनुमानगढ़ से संबंधित दोस्तों एक और वीडियो अपलोड करूंगा जो कि छोटी सी वीडियो रहेगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। Thanks for watching, see you again.